दोस्तों, बीते दो दशक में क्रिकेट को कई महान बल्लेबाज मिले हैं, जिन्होंने वनडे क्रिकेट को अपने प्रदर्शन से नया मुकाम दिया है। तकरीबन सभी देशों ने विश्व क्रिकेट को ऐसे बल्लेबाज दिए हैं, जिन्होंने विपक्षी टीम को अपनी बल्लेबाजी से परेशान किया है। इन खिलाड़ियों ने न सिर्फ बेहतरीन प्रदर्शन किया, बल्कि कई शतकीय पारियाँ भी खेली हैं। लेकिन कुछ बल्लेबाजों के नाम एक शर्मनाक रिकॉर्ड जुड़ा हुआ है। ये बल्लेबाज अपने शतकों से ज़्यादा बार जीरो पर आउट हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में उन 9 बल्लेबाजों के बारे में बताएंगे जो अपने शतकों से ज़्यादा बार जीरो पर आउट हुए हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में हमने उन्हीं बल्लेबाजों को शामिल किया है जिन्होंने वनडे में 10 से ज़्यादा शतक लगाए हैं। राहुल द्रविड़। भारत के महान बल्लेबाजों में से एक राहुल द्रविड़ को लोग दी वॉल के नाम से भी जानते हैं। टेस्ट में उनका प्रदर्शन शानदार रहा है। हालांकि वनडे में उनका प्रदर्शन टेस्ट के मुकाबले उतना अच्छा नहीं रहा, लेकिन मध्य क्रम को उन्होंने काफ़ी मजबूती प्रदान की थी। टेस्ट में उनके नाम 36 शतक दर्ज हैं, जबकि वनडे में 12 शतक, और वे 13 बार बिना खाता खोले ही पवेलियन लौटे हैं। अरविंद डिसिल्वा। श्रीलंका के महान बल्लेबाज अरविंद डिसिल्वा ने कई वर्षों तक अपनी टीम की कमान भी संभाली। उन्नीस सौ छियानवे में विश्व कप जीतने वाली टीम के वे अहम अंग थे। इसके अलावा विश्व क्रिकेट में श्रीलंका को स्थापित करने में अरविंद की अहम भूमिका है। अरविंद ने कई बार अकेले दम पर श्रीलंका को मैच जिताए हैं। श्रीलंका के लिए 308 मैच खेलने वाले अरविंद ने 11 शतक लगाए हैं, लेकिन वे 17 बार जीरो पर आउट हुए हैं। युवराज सिंह। युवराज सिंह एक दिवसीय क्रिकेट में भारत के लिए खेलने वाले महान बल्लेबाजों में से एक हैं। वे अभी हाल ही में चैंपियंस ट्रॉफी में भारतीय टीम के लिए खेले हैं। युवराज सिंह बड़े मैच के खिलाड़ी माने जाते हैं। वे चाहे साल 2007 का टी ट्वेंटी world cup हो या 2011 वनडे world cup, भारत की सफलता में युवराज की अहम भूमिका रही है। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ चैंपियन ट्रॉफी के पहले मुकाबले में मैच जिताऊ अर्धशतकीय पारी खेली थी। युवराज सिंह ने 304 मैचों में 8701 रन बनाए हैं। उनके नाम 14 शतक दर्ज हैं, लेकिन वे 18 बार जीरो पर आउट हुए हैं। नाथन एस्टल। मध्य क्रम के बल्लेबाज नाथन एस्टल ने अपनी पीढ़ी के कम आंके गए विस्फोटक बल्लेबाज हैं। एस्टल ने न्यूजीलैंड की तरफ से खेलते हुए स्टीफन फ्लेमिंग और क्रेग मैकमिलन के साथ कई यादगार साझेदारियां निभाई हैं। 223 एक दिवसीय मैचों में एस्टल ने 7090 रन बनाए हैं, जहां उनके नाम 16 शतक दर्ज हैं, लेकिन वे 19 बार जीरो पर आउट हुए हैं।
एडम गिलक्रिस्ट। गिलक्रिस्ट ने क्रिकेट में एक नए चलन की शुरुआत की थी, जो आगे चलकर सभी विकेट कीपरों के लिए अनिवार्य हो गया। उन्होंने ऐसा करके दिखाया भी। एक विकेट कीपर को बेहतरीन बल्लेबाजी भी आनी चाहिए। वनडे में वे सलामी बल्लेबाजी करते थे तो टेस्ट में वे मध्य क्रम में बैटिंग करते थे। दो सौ सतासी मैचों में गिली ने 16 शतक बनाए हैं तो 19 बार वे जीरो पर आउट हुए हैं। इंजमामुल हक। मुल्तान के वजनदार क्रिकेटर व लंबे समय तक पाकिस्तान की टीम की कप्तानी करने वाले इंजमाम ने अपनी टीम को कई बार अकेले दम पर जीत दिलाई। उनका रिकॉर्ड घर में व बाहर दोनों जगह बेहतरीन रहा। उनकी शैली आक्रामक क्रिकेट खेलने की थी, लेकिन भारी भरकम शरीर की वजह से वे विकेटों के बीच दौड़ में लगाने में कमजोर माने जाते थे, जिसकी वजह से उनके नाम शतक लगाने से ज्यादा बार जीरो पर आउट होने का रिकॉर्ड भी दर्ज है। तीन सौ अठहत्तर वनडे मैचों में उनके नाम 10 शतक दर्ज हैं, जबकि 20 बार वे जीरो पर आउट हुए हैं। हर्शल गिब्स। दक्षिण अफ्रीका के आक्रामक बल्लेबाज हर्शल गिब्स अपने समय में टीम के अहम अंग हुआ करते थे। वे अफ्रीकी टीम को कई बार बेहतरीन शुरुआत दे चुके हैं, खासकर जब टीम लक्ष्य का पीछा करती थी तो वे काफ़ी मददगार रहते थे। साल 2006 में उन्होंने अपने करियर की सबसे यादगार पारी खेली थी और ऑस्ट्रेलिया द्वारा बनाए गए रिकॉर्ड लक्ष्य का पीछा करने में अपनी टीम की मदद की थी। उस मैच को लोग वर्षों तक याद रखेंगे, लेकिन उनके नाम भी ये शर्मनाक उपलब्धि जुड़ी है। उन्होंने 21 शतक लगाए हैं, लेकिन 22 बार वे जीरो पर आउट हुए हैं। क्रिस गेल। विस्फोटक बल्लेबाज और खुद को यूनिवर्स का बॉस बताने वाले क्रिस गेल ने दुनिया के हर कोने में शानदार बल्लेबाजी की है। गेल जब भी चले हैं, विपक्षी टीम मैच से बाहर हो गई। टी ट्वेंटी क्रिकेट में गेल ने दस हजार से ज़्यादा रन बनाए हैं, जबकि उन्होंने वेस्टइंडीज के लिए 301 दिवसीय मैच भी खेले हैं। लेकिन इससे भी ज़्यादा हैरानी की बात यह है कि वे 23 बार जीरो पर आउट हुए हैं, जबकि उनके नाम मात्र 22 शतक दर्ज हैं। सनथ जयसूर्या। श्रीलंकाई दिग्गज जयसूर्या अपने समय के सबसे खतरनाक सलामी बल्लेबाजों में से एक थे, जिन्होंने श्रीलंकाई क्रिकेट की दशा को बदलते हुए नई दिशा दी। अपने जमाने के विश्व स्तरीय गेंदबाजों की जयसूर्या ने जमकर खबर ली। वे पारी की पहली गेंद का सामना करते थे, जिसका उन्हें कई बार फायदा तो कई बार नुकसान भी हुआ। वे कई बार पहली ही गेंद पर आउट होकर पवेलियन लौट गए। 445 वनडे मैच खेलने वाले जयसूर्या शतक लगाने से ज्यादा बार जीरो पर आउट हुए हैं। उनके नाम 28 शतक दर्ज हैं, जबकि वे 34 बार जीरो पर आउट हुए हैं।
दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।